भाइयों बहनों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel V your entertainer पर। भाइयों बहनों, फिल्में सिर्फ मनोरंजन का साधन ही नहीं, नहीं होती है, बल्कि फिल्में समाज में पल रही बुराइयों को सामने लाने और समाधान देने का एक माध्यम भी है। फिल्मों के पॉजिटिव संदेश हमारे पारिवारिक और सामाजिक जीवन में बदलाव लाने का एक सशक्त जरिया भी है। इसलिए फिल्में सिर्फ मनोरंजन की दृष्टि से ही नहीं देखनी चाहिए, बल्कि इनमें दिए गए संदेशों को सकारात्मक रूप से समझकर जीवन में बदलाव लाना चाहिए। जीवन में बदलाव सिनेमा से लाओ का संदेश देकर आज हम बताने जा रहे हैं 2005 में आई comedy फिल्म नो एंट्री के बारे में। इस फिल्म की गिनती हिंदी सिनेमा की बेहतरीन कॉमेडी फिल्मों में की जाती है। इस वीडियो में बताएंगे फिल्म के unknown facts, star cast, awards, songs, box office collection के बारे में तथा फिल्म की कहानी और फिल्म के संदेश के बारे में। साथ ही बताएंगे 2005 में कमाई के मामले में कौन-कौन सी फिल्म थी टॉप थ्री में, 2005 में कौन कौन सी और भी प्रमुख हिट फिल्में हुई थी रिलीज, किस फिल्म ने जीता था 2006 में बेस्ट फिल्म का फिल्म फेयर अवार्ड। यदि जानना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए वीडियो को अंत तक। फिल्म नो एंट्री रिलीज हुई थी 26 अगस्त 2005 को। फिल्म के निर्माता हैं बोनी कपूर, निर्देशन किया था अनीस बज्मी ने। फिल्म के लेखक हैं अनीस बज्मी। फिल्म में मुख्य भूमिका में नजर आए थे anil kapoor, Salman Khan, Fardeen Khan, Lara Dutta, Bipasha Basu, Boman Irani, Anjan Srivastava. फिल्म में संगीत का जादू बिखेरा था अनु मलिक ने। गीतों को स्वरबद्ध किया था सोनू निगम, सुनिधि चौहान, कुमार शानू, उदित नारायण, अलीशा चिनाय, अलका याग्निक। फिल्म का गाना इश्क दी गली विच नो एंट्री बहुत ही फेमस हुआ था। बात करते हैं 2005 में रिलीज हुई प्रमुख फिल्मों के बारे में। 2005 में नो एंट्री, बंटी बबली, गरम मसाला, ब्लैक, मंगल पांडे, सरकार, काल, सलाम नमस्ते, बरसात, पहेली, क्या कूल है हम जैसी फिल्में रिलीज हुई थी। बात करते हैं कमाई के मामले में 2005 की टॉप थ्री फिल्मों के बारे में। 2005 में कमाई के मामले में नंबर तीन पर रही थी फिल्म गरम मसाला। फिल्म ने कमाए थे उनतीस करोड़ रुपए। फिल्म हिट रही थी। नंबर दो पर रही थी बंटी बबली फिल्म ने कमाए थे 36 करोड़ 25 लाख रुपए। फिल्म सुपर हिट रही थी। नंबर एक पर रही थी comedy film no entry. Film की कमाई थी चौवालीस करोड़ बहत्तर लाख रुपए। फिल्म सुपर हिट रही थी। बात करते हैं फिल्म के अननोन फैक्ट्स के बारे में। फैक्ट नंबर एक, फिल्म नो एंट्री को काफ़ी समय तक डिस्ट्रीब्यूटर्स द्वारा रिलीज नहीं होने दिया गया था। कारण था फिल्म के निर्माता बोनी कपूर का डिस्ट्रीब्यूटर्स पर पुराना बकाया, लेकिन सलमान खान ने किसी तरह डिस्ट्रीब्यूटर्स को विश्वास में लेकर फिल्म को रिलीज करवाया। फैक्ट नंबर दो, फिल्म की शूटिंग भारत के अलावा मॉरिशस, थाईलैंड और दक्षिण अफ्रीका की कई शानदार लोकेशंस पर की गई थी,
जिनकी दृश्यों को खूबसूरत बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका रही।
फैक्ट नंबर तीन, सन 2000 के बाद अनिल कपूर की कोई फिल्म हिट नहीं हुई थी। 2005 में नो एंट्री उनकी हिट फिल्म रही थी। इस फिल्म की सफलता ने हिंदी फिल्मों में अनिल कपूर को पुनः स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। फैक्ट नंबर चार, फिल्म के निर्माता और अनिल कपूर के भाई बोनी कपूर की भी नो एंट्री फिल्म ने कर्जे से उभरने में मदद की थी। फिल्म 2005 की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी, जिसने बोनी कपूर के साथ-साथ डिस्ट्रीब्यूटर्स को भी बहुत फ़ायदा पहुंचाया। फैक्ट नंबर पाँच, फिल्म नो एंट्री का रीमेक मराठी में नो एंट्री पुढे धोखा आहे के नाम से बनी, जिसे 7 सितंबर 2012 को रिलीज किया गया। इसी फिल्म का रीमेक बंगाली में भी बनाया गया, जिसे केलोर कीर्ति नाम से 2016 में रिलीज किया गया, जबकि नो entry hindi film 2002 में आई तमिल फिल्म चार्ली चैपलिन का रीमेक थी।
करते हैं फिल्म नो एंट्री की कहानी की समीक्षा। कहा जाता है कि जीवन को दो ही शब्द नष्ट करते हैं, एक तो इंसान का अहम और दूसरा उसका वहम। फिल्म नो एंट्री ऐसे लोगों को देखनी चाहिए जो बेवजह वहम का शिकार होते हैं, संदेह करते हैं, छोटी-छोटी बातों में शक करके अपने ग्रस्त जीवन में आग लगा देते हैं, फिर चाहे वो कोई स्त्री हो या पुरुष। फिल्म नो एंट्री में शानदार कॉमेडी के माध्यम से शक और संदेह से उपजी समस्याओं को दिखाया गया है। फिल्म नो एंट्री एक संपादक किशन यानी अनिल कपूर और उसकी पत्नी काजल यानी लारा दत्ता की कहानी है। किशन सीधा साधा सच्चा इंसान है। वो अपनी पत्नी को कभी धोखा देने की सोच भी नहीं सकता, परंतु परिस्थितियां कुछ ऐसी पैदा हो जाती है कि शक्की मिजाज पत्नी काजल की वजह से किशन को मजबूरन झूठ पर झूठ बोलने पड़ते हैं।
और यह तय है कि एक झूठ सौ झूठ बुलवाता है और इस झूठ में किसी को मजबूरी में उसका साथ देना पड़ता है, किसी को दबाव में। प्रेम यानी सलमान खान किशन का दोस्त है। उसकी पत्नी पूजा यानी ईशा देओल अपने पति पर पूर्ण विश्वास करती है, जबकि प्रेम किशन से बिल्कुल उल्टा है। वह झूठ सच का सहारा लेता है और अपनी पत्नी को कभी सच्चाई पता नहीं लगने देता। उधर शेखर यानी फरदीन खान किशन की समाचार कंपनी में काम करता है, जो किशन के एहसानों के तले दबा रहता है। परिस्थितियां इस तरह की पैदा होती है कि सीधे साधे किशन को झूठ पर झूठ बोलने पड़ते हैं और इसमें मजबूरी में शेखर को भी उसका साथ देना पड़ता है। साथ प्रेम भी देता है, परंतु वह एक मंझावा खिलाड़ी है। इन्हीं बातों से पैदा होता है जबरदस्त हास्य, जो आपको हंसने पर मजबूर कर कर देगा। फिल्म देखकर आप हंसते हंसते लोटपोट हो जाएंगे, परंतु साथ ही आपको लोटपोट करने के साथ फिल्म आपको आगाह भी करेगी। जीवन में बदलाव सिनेमा से लाओ की सच्चाई जाने बिना शक और संदेह करने से क्या-क्या समस्याएं जीवन में पैदा हो जाती है। शक संदेह करने से इंसान को क्यों झूठ का सहारा लेना पड़ता है, फिल्म यही संदेश देती है।
हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।